नमस्कार दोस्तों लोटस आयरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है देखते हैं नेटल्टी के स्वास्ते फाइदे के बारे में विभीन प्रकार की आउशुद्य चाय का सेवन करना प्राचेन चिकित सा प्रणाली का एक हिस्सा है लेकिन क्या आप नेटल्टी पीने के फ स्वास्ते लब शामिल है नेटल्ट लिफ को बिच्चू बुटी के नाम से भी जाना जाता है जो उत्तरी यूरोप और एशिया से आती है नेटल्ट लिफ का वईज्यानिक नाम आर्टी का डियो का है ये पोदे दिखने में बहुत ही सुन्दर होते हैं जिनकी पत्यों का आकार दील की तरह होता है बिच्चू बुटी के फुल पीले या गुलबी रंग के होते हैं इस पोदे के तन चोटे चोटे रुए जैसे बालों से ढखे जाते हैं जो चुने पर चिपा चिपा रसान चोड़ते हैं बिच्चू बुटी के पत्तों तन या जड़कों पीसकर पाउडर, टिंचर, क्रीम, चाय और बहुत कुछ बनाया जा सकता है जबकि प्राचिन समय से लोग इसे एक हरबल दवा के रूप में उप्योब कर रहे हैं बिच्चू बुटी का उप्योब करने से विभिन्न प्रकार के स्वास्ते लाप राप्त किया जा सकते हैं नियामि संबंदी स्थितियों जैसे प्रोस्टेटिक हाइपर प्लस्या से ग्रसित हो इसे बीपीएच के नाम से भी जाना रहता है यह स्थिति पुरुशों में एक बड़े हुए प्रोस्टेट ग्रंती का कारण बनता है इससे पेशाब में दर या अन्या समस्ताय हो सकती है 2013 में हुए एक अध्यान के अनुसर बीपीएच ग्रसित लोगोद्वारा नियमित रूप से नेटल्टी का सेवन करना इस समय को कम कर सकता है इसके अलावा नेटल्टी के फाइदे अन्या दवाओं का समर्थन करने में भी सायक होते हैं जो आप मुत्र संक्रमन को दूर करने के लिए ले रहे हैं बीच्वा चाय पीने के फाइदे शालिक दर्थ और गले की मास पेशों को आराम बिलाने में सायक होते हैं नियमित रूप से नेटल्टी का सेवन करना आपको गाठिया के दर्थ से राद दिला सकता है बहुत से अध्यानों से ये साबित हुआ है कि बी रक्त शरकरा के स्तर को नियंद्रित करने में मदद मिलती है नेटल्टी में मौजूद पोशक तत्वक अगनाशाय को अधिक इंसुरिन बनाने और जारी करने में मदद कर सकता है ये हर्मोन रक्त शरकरा के स्तर को कम करता है आप अपनी आखों को स्वस्तर रखने के लिए का इस्तिमाल कर सकते हैं बीच्वा चाय में बीटा केरोटीन के साथ ही विटामिन A की उच्छा मात्रा होती है जो आकों के स्वास्त को बेहत्तर वनाए रखने में सायक होता है बीटा केरोटीन विशेश रुप से लाल और नारंगी पोधो और खाद्य पदार्तों में पाया जाता है जो की आकों के लिए बहुती अच्छा माना जाता है एक अध्यान से पता चलता है कि नेटल लिफ में गेहू और जोग के आटे में मौजद बिटा केरोटीन से दस गुना अधिक मात्रा होती है ये योगिक रेटीना के स्वास्त को बढ़ावा देने और प्रकाश देने के लिए उचित दुरुष्टी प्रतिग्विया सुनिश्चित करने में एक महत्वपुर्ण भूमी का निभाता है आप अपने रिदे स्वास्त को बेटर बनाए रखने के लिए नेटल्टी का इस्तिमाल कर सकते हैं अध्यनों से पता चलता है कि बिच्वाचाय रिदे संबंदी रोगों को रोखने में प्रभाववी रूप से मदद कर सकता है जिसमें खून का गाड़ा होना और उच्छे रख्तचाप शामिल है अध्यनों से पता चलता है कि इस जड़ी बुटी में मौझूद फैनलिक याउगिक कोरोनरी रोख को रोखने में मदद करते हैं इसके अलावा नियमीत रूप से नेटल्टी का सेवन करने वाले लोगों को रख्तचाप संबंदी संब्स्याओं की संभावना भी कम होती है जिससे रिदय पर दवाग कम हो जाता है नेटल्टी में मौझूद एंटी इंफ्लामेटरी गुन, दमनियों और रख्तभाईकाओं में सुजन को कम करने और सामान्य रख्तचाप को बनाए रखने में सायक होते हैं जिससे रिदय रोख संबंदी बिमारियों की संभावना कम हो जाती है अब देखते हैं नेटल्टी कैसे बनाए ये चाय बाजार में आसानी से उपलब्द होती है आप इसे खुली हुई चाय या टी बैक के रूप में खरिद सकते हैं लेकिन आप अपने घर पर भी नेटल्टी का उपदन कर सकते हैं क्योंकि ताजी नेटल्ट की चाय पीना अधिक लाप दिला सकता है ताजी नेटल्ट से चाय बनाने के दौरान आपको विशन अनुपात में इनका उपयोग करना चाहँगी यदि ताजी नेटल लिफ्ट से आप चाय बना रहे हैं तो दो कप पानी में एक कप नेटल लिफ्ट के अनुपात में उपयोग करना सबसे अच्छा होता है। नेटल लिफ्ट को पानी में डाले और केवल एक उबल ले। इसके बाद आज को बंद करें और पाच मिनिट तक मिश्रन को ठंडा हो ले। इसके बाद आप चाय की चन्नी से चाय को कप में छान ले। अतिरिकतर स्वाद बढ़ाने के लिए आप चाय में शेह, दालचीनी या टीवी या भी मिला सकते हैं, लेकिन भहुत सी लोग को नेटल लिफ्ट से एलर्जी हो सकती हैं, इसलिए पहले केवल नेटल टी का सेवन करें, यदि किसी प्रकार की प्रतिक्रिया होती है तो आप इस चाय का सेवन न करें, और अब देखते हैं नेटल टी पीने के नुकसा नेटल टी एक आउशदिय और अईर्वेदिक चाहे, जिसका कम मात्रा में सेवन करना फाइदे मन होता है, लेकिन यदि अवर्शक्त से अधिक मात्रा में इसका सेवन करना आपको कुछ नुकसान भी पोचा सकता है, किसी भी प्रकार की आउशदिय जुड़ी बुट्यों क सेवन करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए, क्योंकि कुछ जड़ी बुट्यों का सेवन आपके लिए एलरजी प्रतिकाओं का कारण बन सकता है, इसके अलावा अधिक मात्रा में नेटल टी का सेवन करना आपके द्वारा ली जाने वाली दवाओं क प्रभाव को भी प्रभावित कर सकता है, दोस्तों अगर आपको ये जानकर ये अच्छी लगी हो, तो हमारी वीडियो को लाइक, शेर और सब्स्राइब कीजिए, और देखते रहिए, लोटस अईरवेदा इंडिया